मेरा मन करता था कि आपसे भी कुछ समवात करो आज सुप्रिम कॉर्ट नहीं एक ऐसे महत्वपों मामले पर फैसला सुनाया है जिसके पीशे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग काली इतिहास है पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोज सुनवाई हो जो हुई और आज मिलने आ चुका है बसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है साथियों पूरी दुनिया ये तो मानती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्रिक देश है आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोकतंत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने हर समुदाई ने हर पंध के लोगों ने पूरे देश ने खुले दिल से इसे स्विकार किया है वो भारत की पुरातन, संस्कृति, परंपराव और सद्भाव की भावना को प्रतिमिब्वित करता है बाई और भेनों भारत जिसके लिए जाना जाता है और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं विवीत तामे एक्ता विवीत तामे एक्ता आज यह मंत्र अपनी पूनता के साथ खिला हुआ नजर आता है गर्व होता है हजारों साल बाद भी किसी को विवीत तामे एक्ता भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के एत्यासिक देन का आज की घटना का जरूर उलेक करेगा और ये घटना इत्यास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करोर देशवासी खुद आज एक नया इत्यास रच रहे है इत्यास के अंदर एक नया स्वर्णिम पृष्ट जोड रहे है साथियों भारत की नयाए पालिका के इत्यास में भी आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याई की तरह है इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रिम कौट ने सब को सुना बहुत धैरियत सुना और पुरे देश के लिए खुशी की बात है कि फैसला सर्वसम्मती से आया एक नागरी के नाते हम सब जानते हैं परिवार में भी छोटा मसला सुलजाना हो तो कितनी दिक्कत होती है ये कारिया सरल नहीं है सुप्रिम कौट ने इस फैसले के पीछे द्रड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए है और इसलिए देश के न्यायाधिश न्यायालए और हमारी न्यायी प्रणाली आज विशेश रुप से अभिनंदन के अधिकारी है साथियों आज नव नवंबर है नव नवंबर ही वो तारित थी जब बरलीन की दिवार गीरी थी दो विपरित धाराओं ने एक जुठ होकर नया संकल पलिया था आज नव नवंबर को करतारपूर साहिप करिडोर की शुरुवात हुई है इसमें भारत का भी सयोग रहा है पाकिस्तान का भी आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही नव नवंबर की ये तारिक हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है आज के दिन का संदेश जोडने का है जोडने का है और मिलकर जीने का है इस विशे को इन सारी बातों को लेकर कहीं भी कभी भी किसी के मन में कोई कटूता रही हो तो आज उसे तिलांजली देने का भी दिन है नए भारत में भाय कटूता नकारात्मकता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए साथियों सर्वच्च न्यायले के आज के फैसले ने देश को ये संदेश भी दिया है कि कटीन से कटीन मसले का हल सम्विधान के दाइरे में ही आता है कानून के दाइरे में ही आता है हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए कि बले ही कुछ समय लगे लेकिन फिर भी धैरिये बना कर रखना ही सर्वोचीत है हर परिस्तिति में भारत के सम्विधान भारत की न्याइक प्रनाली यह हमारी महान परंपरा उस पर हमारा विश्वास अडिग रहे यह भावत महत्वपून है साथियों सर्वोच अदालत का यह फैसला हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है इस विवात का भलई कई पीडियों पर असर पड़ा हो लेकिन इस फैसले के बात हमें यह संकल्प करना होगा कि अब नई पीड़ी नए सरे से न्यू इंडिया के निर्मान में जुटेगी आईए एक नई शुरुवात करते हैं अब नए भारत का निर्मान करते हैं हमें अपना विश्वास और विकास इस बात से तै करना है कि मेरे साथ चलने वाला कहीं पीछे तो नहीं छुट रहा हमें सब को साथ लेकर सब का विकास करते हुए सब का विश्वास हासिल करते हुए आगे ही आगे बढ़ते ही जाना है साथियों, राम मंदिर के निर्मा का फैसला सुप्रिम कौट ने दे दिया है अब देश के हर नागरिक पर राष्ट निर्मान की जबाबदारी और बढ़ गई है इसके साथ ही एगनागरिक के तौर पर हम सभी के लिए देश की न्याईक प्रक्रिया का पानन करना नियम काईदों का सम्मान करना ये दाईत्व भी पहले से अधिक बढ़ गया है अब समाज के नाते हर भारतिय को अपने कर्तव्य अपने दाईत्व को प्रात्विक्ता देते हुए काम करना हमारे लिए उजवल भविश्च के लिए बहुत अनिवार्या है हमारे बीच का सवहार्थ हमारी एक्ता हमारी शान्ती हमारा सद्भाव हमारा सने देश के विकास के लिए बहुत महत्पपून है हमें भविश्ची और देखना है भविश्च के भारत के लिए काम करते रहना है भारत के सामने चुनोतियां और भी हैं लक्ष और भी हैं मंजीलें और भी हैं हर भारतिय साथ मिलकर साथ चलकर ही इन लक्षों को प्राप्त करेगा मंजीलों तक पहुँचेगा मैं फिर एक बार आज नव नौंबर के इस महत्वपूंड दीन को याद करते हुए आगे बंदे का संकल्प लेते हुए आप सब को आने वाले त्योहारों की कल इत का बड़ा पवित्र त्योहार हैं उसके लिए भी बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ ज़ने वाद